हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी एकदम इजी है। इजी के साथ साथ खाने में भी टेस्टी है और बनाना तो काफ़ी इजी है कि आप इस रेसिपी को एक बार बनाएंगे तो समोसा, कचौरी, पकौड़ी सब खाना भूल जाएंगे। तो फिर चलिए बनाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले लेना है एक कढ़ाई। एक कढ़ाई में एक कप पानी डालेंगे और पानी को थोड़ा सा गर्म होने के लिए छोड़ देना है। तो अब क्या करेंगे, अब इसमें डाल देंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार। साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, सिर्फ कलर के लिए डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है कि बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो एकदम पीला हो जाएगा। और साथ में इस नाश्ता को खस्ता बनाने के लिए दो चम्मच तेल डालेंगे। यदि तेल नहीं डालेंगे तो थोड़ा सा ये कड़ा बनेगा, लेकिन ते, तेल कम सोख करेगा। और यदि थोड़ा सा मोयन के रूप में तेल डाल देंगे दो चम्मच तो एकदम सॉफ्ट, एकदम खस्ता बनेगा। तो अब ये पानी अच्छे से गर्म भी हो गया, उबाल आ गया है। तो अब इसमें सूजी डाल देंगे। तो एक कप सूजी डालना है। जैसे बड़े साइज़ का कप था तो एक कप पानी हमने डाला और उससे छोटे साइज़ का कप था तो सूजी डाला। और ऐसे मेज़र करेंगे तो कटोरी से एक कटोरी पानी और पौना कटोरी सूजी डालना है। अब अच्छी तरह से गर्म पानी में मिक्स करेंगे कि डो के फॉर्म में आ जाए, जो दानेदार सूजी लग रहा है वो पक जाए। तो अब ये सूजी पक चुका है। पकने के बाद डो के फॉर्म में आ गया है। डो के फॉर्म में आने के बाद देख सकते हैं कढ़ाई के तले में चिपक नहीं रहा है, तो समझिएगा सूजी पक चुका है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। निकालने के बाद क्या करेंगे, एक प्लेट में इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। तो जब तक सूजी ठंडा हो रहा था तब तक एक मसाला रेडी करेंगे। उसके लिए क्या करेंगे, छोटे-छोटे में गोभी को कट करना है और साथ में ही आलू, दो पीस आलू। तो अब एक कढ़ाई में तेल लेंगे, वही कढ़ाई है, ज़्यादा नहीं, सरसों का तेल लेना है, चम्मच से दो चम्मच। अब इसमें क्या करेंगे, डाल देंगे पंचफोरन। पंचफोरन में जीरा, सरसों, मेथी, सौंफ, अजवाइन है डला हुआ, और एक तेज़पत्ता को तोड़ के डालेंगे कि अच्छा फ्लेवर टेस्ट आएगा। और साथ में थोड़ा सा हींग पाउडर भी डालेंगे। यदि हींग है तो ज़रूर से डालें, क्योंकि हींग डाइजेशन में भी फ़ायदा करता है और टेस्ट भी बढ़ाता है, क्योंकि इसमें हम आज लहसुन प्याज नहीं डाल रहे हैं। अब क्या करेंगे, आलू गोभी कटा हुआ जो है ना उसे डाल देंगे। तो अब आलू को गलने के लिए अब इसमें डाल देंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार, साथ में ही थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे। डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हरा मटर और ढक्कन बंद कर देंगे। ढक्कन बंद करके अच्छी तरह से गलने के लिए छोड़ देना है कि पूरा अच्छे से आलू और गोभी गल जाए। और साथ में मटर, मटर अभी ताज़ा है, फ्रेश है तो जल्दी गल जाएगा। तो अब मिक्स कर लेते हैं। देखने से तो दिख रहा है आलू गोभी अच्छी तरह से गल चुका है। तो अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा मसाला में डालेंगे थोड़ा सा अदरक, एक कटी हुई हरी मिर्ची और धनिया पत्ती। थोड़ा सा ज़्यादा डालें अदरक, अदरक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसमें। अब इसमें एक चम्मच डालेंगे जीरा और काली मिर्च का पाउडर, साथ में ही एक चम्मच डालेंगे जीरा धनिया पाउडर जो टेस्ट को बढ़ाता है, यदि है तो ज़रूर से डालें।
अब इसको मिक्स भी करना है और मैश भी करना है। तो मैश किस तरह से करें, क्योंकि गर्म लगेगा। आप कोई ग्लास ले लें और ग्लास से अच्छे से मैश कर लें, या फिर ये आपके पास मैसर होगा उससे भी मैश कर सकते हैं। जैसे भी करना है मैश, इसको बस पूरा अच्छे से चिकना कर देना है। तो अब पूरे अच्छे से मैश हो गया। मैश होने के बाद आप देख सकते हैं कलर भी बहुत अच्छा आया है। अक्सर हम लोग क्या करते हैं, कच्चा आलू का नहीं बनाते, उबला हुआ आलू का बनाते हैं भून के। लेकिन आप इस तरीके से आलू गोभी मटर का बनाएंगे मसाला तो टेस्टी लगता है खाने में, थोड़ा सा अलग लगेगा हमेशा जो बनाते हैं उससे। अब क्या करना है, लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला डाल देना है। डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और इस मसाले को एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। चटपटा स्पाइसी मसाला बन के रेडी। तो आलू का मसाला भी बन के रेडी हो गया है और ये सूजी भी ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद क्या होता है, गुठली गुठली बन जाती है। तो उसको क्या करना है, इस तरह हाथ से अच्छी तरह से मैश करना है, मसलना है, डो के फॉर्म में ले आना है। तो अब ये एकदम चिकना हो गया, डो के फॉर्म में आ गया। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा चावल आटा या फिर मैदा भी डाल सकते हैं चिकना बनाने के लिए, और एकदम सॉफ्ट है ये। तो अब क्या करेंगे, अब इसे मीडियम साइज़ का एक लोई बनाएंगे इसे। अब लोई बना के इस तरह से कटोरी के शेप में ले आना है। जैसे नॉर्मल हम लोग स्टफिंग वाला पराठा कैसे बनाते हैं उसी तरह से सेम, और स्टफ्ड कर देना है और अच्छे से पैक कर देना है। और यदि कोई साबुत लगे कि मटर है तो उसको हाथ से हल्का सा मैश कर दें। तो बस अब इस तरह से पैक कर देना है। पैक करके अच्छी तरह से आप अपने पसंद का कोई भी शेप में बना सकते हैं, ओवल शेप में बना सकते हैं, गोल बना सकते हैं, लेकिन आज मैं टिक्की के शेप में बना रही हूँ इस तरह से। तो बन के रेडी हो गया है। तो बाकी का भी सेम ऐसे ही बना के रेडी कर लेंगे। तो हमने सभी को बना के रेडी कर लिया है। तो अब इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने का तरीका है कि तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो एक एक पीस करके डाल देंगे। तो बड़ा बर्तन ली हूँ मैं, बड़ा बर्तन में जल्दी एक बार में ढेर सारा बन के रेडी हो जाएगा। तो अब इसे पलट लेते हैं। पलट के एकदम गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे, क्योंकि ये पीला भी दिख रहा है तो पता नहीं चलेगा कि क्रिस्पी हुआ है कि नहीं हुआ, ध्यान से देखना है। तो ये बन के रेडी हो गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। तो आप इसे केचप या फिर ग्रीन चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी रेसिपी है और अभी आप आसानी से बना भी सकते हैं। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कि चारों तरफ स्टफिंग किस तरह से फैला हुआ है। और यदि आज की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।